सामेन हजराद दास्ताने साविरबाग का ये दूसरा हिस्सा आपके सामने हम पेश कर रहे हैं जिसको लिखा है जनाब फैस बदायूनी सहाब ने जिसके म्यूजिक के फराइज अंजाम दिये हैं जनाब राजुखान सहाब ने रिकॉर्डिंग इस कल्यानी स्टूडियो दरिया का नेदिली चंदर गान्दी जी की है और इसको गाया है मैंने यानि के टीना परवीन ने और इंशालला इसके बाद तीसरा और आखरी हिस्सा भी हम आपको सुनाएंगे जिसमें हजरत शम्शुदीन पानी पती की दुआ से अलाओ दिन खिल जी की आमेर के खिले पर फत्य और हजरत साबिर पाक का फना और बका का जो वाका है वो भी हम आपको इस आखरी हिस्से में जरूर सुनाएंगे इंशालला लीजे समात कीजिए दासताने साबिर पाक का ये पार् दासता मुकादस है ये हसीन कलियर की पाक कर दी साबिर ने है जमीन कलियर की पासता मुकादस है ये हसीन कलियर की पाक कर दी साबिर ने है जमीन कलियर की मिल गई खिलाफत जब फैद प्यारे साबिर को हुक्म पाक मुर्शिद का कल दिये थे कलियर को था जबान पर कलमा और कुरान सीने में जिसम हिंद में था और रूह थी मदीने में लेके आए ये शम्मा दीन हक की हाथों में जिकर रब का होता था इनकी प्यारी बातों में ये हदीस आखा की लोगों को सुनाते थे राहे हक पे चलने का रास्ता बताते थे जो शहर का आजी था आपको से हसद रखता वो शहर के लोगों में आपको बुरा कहता उसको शान साबिर की एक पल न भाती थी दिल में नफुरती रखता गम से फटती चाती थी फिर की सनद को जब काजी को दिखाया था हुक्म अपने मुर्शिद का जब उसे सुनाया था फिर शहर के काजी ने गोर से सनद देखी फिर शहर के काजी ने गोर से सनद देखी फिर शहर के काजी ने गोर से सनद देखी मुबतिला हसद में था उसने फाड कर पेगी अब जलाल आया था एक दम ही साबिर को आग लग गई हर सू थी वहां घड़ी भर को देखो घुसा साबिर का बोला काजी जाओ तुम हमको अपना ये जादू जादा ना दिखाओ तुम वो नशानी साबिर पर कुछ यकीन लाया था उसने इस करामत को जादू ही बताया था सबर करके साबिर अब आ गए मुरीदों में दिल में बेकली सी थी था खलल सनीनों में एक दिन हुआ ऐसा उस शहर के पाजी ने जहर भर दिया एक दिन एक अमीर के मन में उसकी खो गई बकरी वो बड़ा परिशाँ था ढूंडी थी बहुत बकरी तुछ पता न चलता था आया जब वो मस्जिद तो उसको मिल गए साबिर साथ में वो काजी था उनसे बोले वो आकर आप उसे गुजारिश है कुछ करम जरा कीजे आप उसे गुजारिश है कुछ करम जरा कीजे बकरी खो गई हजरत कुछ पता बता दीजे बकरी खो गई हजरत कुछ पता बता दीजे बकरी खो गई हजरत कुछ पता बता दीजे आप गर जो बकरी का कुछ पता बताएंगे आपकी विलायत पर हम यकीन लाएंगे हुक्म था ये साबिर का कुछ थे लोग बुलवाएं थे वो चोर सता इस लग रहे थे घबराएं पूछा था ये साबिर ने बकरी का पता दीजे है कहा छुपाई वो सब को सच बता दीजे बोले लो भी सारे वो रुस्वा ना करो हजरत बेवा जहना हम पर अब यू लगाई ये तोहमत फिर कहा ये साबिर ने बकरी खुद बताएगी दो सदा उसे दिल से हाल दिल बताएगी जब अमीर ने बकरी नाम से पतारी थी तो वहां पे चोरों के पेट से सदा आई बोली बकरी इन सब को मुझ पे ना तरस आया ले गए चुरा करके मुझको काट कर खाया मेरी खाल में भरकर हड़िया चुपाई है मेरी खाल में भरकर हड़िया चुपाई है एक कुआ है जंगल में उसमें वो गिराई है सबने जाके देखा तो अब यकीन था आया चोर वो सभी रोए दिल था उनका थर राया इस करिश में को भी अब काजी ने कहा जादू उस रई से कलियर पे अक नहीं रखा काबू बद अकीदा लोगों ने दिल दुखाया हजरत का जालू बिछ गया हर सू था वहां पे नफुरत का पीर को लिखा था खत खत में इल्तिजा की थी करना पाऊंगा खिद्मत मैं तो मामू कलियर की जो यहां का पाजी है वो बड़ा ही है बदतर वो ना बात को सुनता वो बताता जादूगर जाहिलत यहां फैली अपनी सब चलाती हैं दीने हक की राहों में लोगों कम ही आती हैं पीर ने लिखा खत में अपना रंग जमाओ तुम तुमको दे दिया कलियर जैसे भी चलाओ तुम पीर का जो खत आया तो किया ये साबिर ने दीने हक की शम्मा को यू जलाया कलियर ने दीने हक की शम्मा को यू जलाया कलियर में दीने हक की शम्मा को यू जलाया कलियर में खाजुमे का दिन लोगों आप आये मस्डिद में आप आके बैठे थे पहली अब वहां सफ में नूर सा वहां बिखरा जब हुजूर बैठे थे थे मुरीद भी संग में सब हसीन केहरे थे आया फिर वहां खाजी आये बद अकीदत थे आके प्यारे साबिर से बोले थे वो नफरत से रहन अगर है कलियर में तो रहो जराहद में तुम हो एक जादूगर काम क्या है मस्जिद में तुम उठो यहां से अब और तुम चले जाओ जो मुरीद है संग में वो भी साथ ले जाओ जब सुना ये साबिर ने सब को साथ ले करके उठके आप मस्जिद से आये अब तो बाहर थे बद अकीदा लोगों ने पार कर दी अब हद थी हुकम सुनके साबिर का दिर पडी वो मस्जिद थी आ गई थी वो मस्जिद तहर रब की अबजद में आ गई थी वो मसजद गहर रब की अबजद में दब के मर गए सारे बद रखीदा मसजद में थी मुरीदा साबिर की एक वहां पे गुलजारी दिल से जासे साबिर पे रहती वो सदावारी जब सुनी खबर उसने गिर पड़ी है मसजद अब जो नमाजी थे उसमें दब के मर गए हैं सब दोड़ती वहां आई बोली आके साबिर से था नमाज को आया मेरा लाल भी घर से ऐसी क्यों करामत ये आपने दिखाई हैं जान मेरे बेटे ने जो यहां गवाई हैं बोले हजरते साबिर रंज करना तू दिल में तेरा लाल भुलजारी है नहीं वो मुश्किल में तू निकाल ले उसको वो है मलबे में जिन्दा तू खुदा की है बंदी वो खुदा का है बंदा बेटा जब मिला उसको उसमें जिन्दगी पाई ये करम था साबिर का उसको मौत ना आई अब कहा था साबिर ने दूर तू चली जाना बाराकोस के अंदर तू नजर नहीं आना बाराकोस के अंदर तू नजर नहीं आना बाराकोस के अंदर तू नजर नहीं आना हो गए खड़े साबिर पकली शाह गूलर थी आग से दहक उठ थी अब जमीन कलियर की देखते जिधर साबिर आग सी लगा देतें बाराकोस तक बसती खाक वो बना देतें कुछ रहा नहीं बाकी बस बचा था वो गूलर आतिशे जलाली से खाको हो गया कलियर बारा साल आतिश में जब जलाया था कलियर पाक तब कहीं जाकर ये बनाया था कलियर अब फरीद से आकर के मिले थी शम्शुदी बैट करने की इनसे इलति जाए आकर के अब फरीद बाबा ने उनसे ये था फरमाया तुमको जाना है कलियर हुकम रब यही आया साल बारा बीते हैं बैठे हैं नहीं साबर खाक जल के सारा ही वो चुका है अब कलियर तुम जो जाओगे कलियर तब ही फैज पाओगे तुम जो जाओगे कलियर तब ही फैज पाओगे तुम ही मेरे साबर को जाके अब बिठाओगे तुम ही मेरे साबर को जाके अब बिठाओगे